Rakshabandhan पर सावन का आखिरी सोमवार, अद्भुत संयोग से बड़ा महत्व। इस बार Rakshabandhan का त्योहार और सावन का आखिरी सोमवार एक ही दिन। ये त्योहार तीन अगस्त को मनाया जाएगा। इस बार Rakshabandhan के दिन श्रवण नक्षत्र पूरे दिन बना रहेगा। भाई बहन के प्रेम का प्रतीक Rakshabandhan का त्योहार तीन अगस्त को मनाया जाएगा। इसी दिन सावन का आखिरी सोमवार भी है, जिसकी वजह से Rakshabandhan का महत्व और बढ़ गया है। Rakshabandhan का त्योहार सावन माह की पूर्णिमा को मनाया जाता है। ये Rakshabandhan बहुत खास होने वाला है, क्योंकि इस दिन ग्रह नक्षत्रों के अद्भुत संयोग बन रहे हैं। तीन अगस्त को Rakshabandhan पर सुबह उत्तराषाढ़ा के बाद श्रवण नक्षत्र रहेगा। Rakshabandhan पर श्रवण नक्षत्र का होना फलदायी माना जाता है। इस दिन स्वार्थ सिद्धि और आयुष्मान दीर्घायु का शुभ संयोग भी बन रहा है। इस नक्षत्र में भाई और कलाई पर राखी बांधने से भाई बहन दोनों दीर्घायु होते हैं। Rakshabandhan का शुभ मुहूर्त। राखी बांधने के समय भद्रा नहीं होनी चाहिए। कहते हैं कि रावण की बहन ने उसे भद्रा काल में ही राखी बांध दी थी, इसलिए रावण का विनाश हो गया। तीन अगस्त को भद्रा सुबह नौ बजकर उनतीस मिनट तक है। राखी का त्योहार सुबह नौ बजकर तीस मिनट से शुरू हो जाएगा। दोपहर को एक बजकर पैंतीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर पैंतीस मिनट तक बहुत ही अच्छा समय है। इसके बाद शाम को सात बजकर तीस मिनट से लेकर रात साढ़े नौ के बीच में बहुत अच्छा मुहूर्त है। तो सुनिए आज Rakshabandhan की पौराणिक कथा। कहा जाता है कि महाभारत काल में जब श्री कृष्ण ने अपने सुदर्शन चक्र से शिशुपाल का वध किया था, तो उस समय उनकी उंगली कट गई। यह देख द्रौपदी ने अपनी साड़ी का पल्ला फाड़कर उनकी उंगली पर बांध दिया था। इसे एक रक्षा सूत्र की तरह देखा गया। इसके बाद श्री कृष्ण ने द्रौपदी को सदैव उनकी रक्षा करने का वचन दिया था। इसके बाद जब भरी सभा में दुशासन द्रौपदी का चीरहरण कर रहा था, तब श्री कृष्ण ने द्रौपदी की लाज रखकर और अपना वचन पूरा किया। इस बार कोरोना वायरस की वजह से कई भाई बहन Rakshabandhan के त्योहार पर मिल नहीं पाएंगे। भाई बहन अलग-अलग भी रहते हुए ये त्योहार मना सकते हैं। बहनें वीडियो कॉल करके भाई को देखते हुए भगवान कृष्ण की तस्वीर सामने रखकर उन्हें भाई मानकर उनके सामने राखी रख दें तो Rakshabandhan का फल मिल जाएगा। भाई ऑनलाइन वीडियो कॉल पर ही बहनों को आशीर्वाद दे दे। बहनें भगवान कृष्ण जी के सामने भोजन का भोग लगाकर भाई को दिखा दें। इस योग में सभी बारह राशियों का भला होने वाला है। इस दिन आप जो भी मनोकामना लेकर कृष्ण जी के सामने राखी का त्योहार मनाएंगे, वो सभी पूरी होगी।